नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर एक महत पूर्ण जानकारे के साथ। जैसे पोधे को साधारन समझ लेते हैं करंज कोई साधारन वरुक्स नहीं है आईर्वेद के प्रसिद्ध ग्रंतों में सुबह उठकर दातों को साप करने के लिए जिन जड़ी बुटियों की टहनियों का दातुन करने का उल्लेक मिलता है इनमें करंज वरुक्स पहले नंबर लिए इस वरुक्स पर सफेद रंके गुच्छों में पुस्प लगते हैं और इसके बाद फली लगती हैं इसका आकार भी अर्ध चंद्र के समान होता है हिंदी बासा में इसे करंज करंजवा किर्माल और पापर के नामों से जहना जाता है सस्क्रु साहित्य में इसे पेद रंग के गुच्छों में पूस्प लगते हैं तब इस वरुक्स की सोभा पढ़ जाती है। पिनारों पर भी आसाने से मिल जाएगा। आँखों को दो से तिन दिनों तक दोते रहने से आँखों की कई प्रकार के समय स्याएग दूर होती है। दोस्तों दातों के दर्द में भी करंच के वरुक्स का कोई चवाब नहीं है। दातों का स्वस्त और मजबूत बनाए रखने के लिए करंच की टहनी का रोजाना दातुन करे। इसकी टहनी का रोजाना दातुन करने से पाहिर्यानस्ट होता है। दूस्तों अगर आपको करंच का दातुन रोजाना न मिल सके तो करंच के पूरी पंचाग, इसकी छाल, जड़, पतो, सब को मिला कर इसको साओ में सुखा कर जला कर राख बना ले। अब इस राख में नमक और फिट क्री मिलाकर पावडर तयार कर ले इस पावडर का रोजाना मंजन करने से भी दांत मजूद बनते है और दांतों का दर्द मिठ जाता है अगर दांतों में से खुन आ रहा हो या पायर या हो तो ये भी नश्ट हो जाएगा दांतों के दर्द को दूर करने के लिए और दांतों को सौस्थर रखने के लिए ये करंस का रुक्स बिल्कुल मुप्त का और सरल इलाज है अगर किसी को खासी हो जाती है तो करंस के विजो का चूर्णक बना ले और इसमें से एक से तीन ग्राम की मातरा में लेकर सहथ के साथ मिला कर रोजाना चटाए इससे साधरन खासी तो मिठती ही है अगर कुकुर खासी हो जाती है तो ये भी दूर हो जाएगी दोस्तो करंस के बिजो में से तेल निकाला जाता है ये चर्मरोगों का खात्मा करता है तोचा पर अगर किसी भी प्रकार का संक्रमन हो जाता है चाहे दाद खाज खुजली हो या फोड़े फुंची हो इसमें करंस का तेल रोजाना लगाने से जल्दी ही भाइदा होता है और सरसो एरेंड बीज और दूदी इन सब अवसद्यों को मिलाकर पेष्ट बनाए और इसका लेप रोजाना विश्पो टक पर लगाए इससे जल्द ही विश्पो टक रोग नश्टक हो जाता है तो दोस्तो ये थी करंजवरुक्स की छोटी सी लेकिन महत पूर्ण जानकारे व